हेलो एवरीवन, आप सबको के ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है।
Hello everyone, welcome to our KFC blog. Friends, आज मैं gajarhalwa बनाई हूँ, तो मैं किस तरह से बनाई हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने आ गई हूँ। तो आप देख के पता हो गया होगा कि कितना सुंदर से बना है और पूरा खिला खिला बना है गाजर जो है, हलवा जो है। मैं गाजर बोल दी, <laughs> gajarkahalwa बना चुकी हूँ मैं। तो चलिए आज तो फिर देख लेते हैं मैं किस तरह से बनाई हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले गाजर ज़रूरत है। गाजर तो अभी विंटर सीजन है, मतलब मार्केट में बिल्कुल अवेलेबल रहता है हमेशा। तो मैं यहाँ पे डेढ़ किलो गाजर को अच्छे से वॉश करके उसको ग्रेटेड करके ले ली हूँ। जो फाइन वाला ग्रेटर है उसी से मैं ग्रेटेड की हूँ। आप चाहे तो थोड़ा सा मोटा वाला भी घिस सकते हैं, जो एक मोटा वाला पोर्शन आता है और एक पूरा फाइन घिसने वाला जो आता है, तो मैं वही फाइन ग्रेटर में उसको ग्रेट कर ली हूँ। इसके अलावा हमको कुछ ड्राई फ्रूट्स की ज़रूरत है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा बादाम ली हूँ, बादाम से थोड़ा सा ज़्यादा काजू ली हूँ और थोड़ा सा किशमिश ली हूँ और यहाँ पे थोड़ा सा चार मगज़ ली हूँ, जो खरबूजा का बीज होता है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं या तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन लेने से थोड़ा अच्छा भी लुक, लुक वाइज थोड़ा अच्छा दिखेगा और खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन बेसिकली तीन ड्राई फ्रूट्स डाला जाता है, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा इलायची को, हरी इलायची को कूट के ली हूँ और यहाँ पे दो कप मैं फुल फैट वाला मिल्क ली हूँ। और इसमें हम लोगों को चीनी की ज़रूरत है। मैं यहाँ पे डेढ़ किलो गाजर में एक कप पूरा भर के एक कप ली हूँ चीनी। तो आप चाहे चीनी का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं यहाँ पे चीनी ही ली हूँ। तो सबसे पहले इसको अभी हम लोग फ्राई करेंगे। जितना भी ड्राई फ्रूट्स है, कढ़ाई बिल्कुल गर्म है और मैं यहाँ पे जो है घी में रोस्ट कर रही हूँ, क्योंकि जो भी स्वीट डिश होता है ना, थोड़ा सा घी में आप उसको बना के देखिएगा, उसका एक टेस्ट अलग आता है। आप वो बेसिकली रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर सकते हैं, लेकिन ये पूरा बिल्कुल देसी घी है, मेरा घर का बना हुआ घी है। इसमें आ, मैं पूरा भर भर के दो टेबलस्पून ली हूँ। जो भी बच जाएगा फिर हम लोगों का गाजर भी तो फ्राई करेंगे घी में, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो गाजर फ्राई करने के टाइम पे मुझे और लगेगा तो मैं और भी घी ऐड कर लूँगी। तो उसी तरह से मैं यहाँ पे सब ड्राई फ्रूट्स को मैं फ्राई कर ले के ले रही हूँ। फ्राई कर लेने से उसका टेस्ट भी थोड़ा अच्छा आ जाएगा। थोड़ा जो बादाम में थोड़ा सा नरम रहता है वो थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा। मैं यहाँ पे और एक टेबलस्पून जैसे घी में दी हूँ, क्योंकि मेरा डेढ़ किलो गाजर मैं यहाँ पे घिस के ली हूँ, तो घी थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। आप चाहे तो वैसे घी का भी कुछ है नहीं, आप लास्ट में कोई कोई होते हैं घी का थोड़ा स्मेल देने के लिए लास्ट में भी एक दो चम्मच मिला लेते हैं जब gajarhalwa मतलब रेडी हो जाता है।
आप चाहे घी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा वीडियो को स्पीड कर दी हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। तो फिर आप लोगों का शिकायत रहेगा कि बहुत लंबा वीडियो है, <laughs> कौन इतना ज़्यादा टाइम देखेगा। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा स्पीड कर ली हूँ। तो यहाँ पे मैं गाजर को डाल के घी में उसको अच्छा से थोड़ा सा फ्राई कर दे रही हूँ। मतलब low low to medium flame में इसको हम फ्राई फ्राई करेंगे, क्योंकि ज़्यादा हाई नहीं करेंगे। हाई करने से कहीं पे भी लग जाएगा, अगर आप लोग अच्छे से उलट पलट नहीं करेंगे ना तो वो लग जाएगा। और जो स्वीट डिश होता है सब मीठा वाला चीज़ जो होता है वो लग जाने से बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, जला हुआ स्मेल करेगा। मैं दस मिनट जैसे मीडियम फ्लेम में उसको फ्राई करके यहाँ पे मैं जो दो कप में दूध ली थी आप चाहे तो ऐसे नॉर्मल दूध भी ले सकते हैं, अगर फुल फैट दूध मिलता है वो बहुत अच्छा होता है, आप उसको भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैं चीनी को जो है ऐड कर दी हूँ क्योंकि चीनी भी आ, मतलब मेल्ट हो जाएगा दूध के साथ, वो वो भी पानी छोड़ता है चीनी, तो वो मेल्ट हो जाएगा, एक एक साथ में बॉयल हो जाएगा। अभी हम लोग जो दूध डाले हैं और चीनी को डाले हैं, अभी इसको थोड़ा सा बॉयल आने देंगे। उसके बाद इसको मैं ढक के थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी, क्योंकि जो गाजर है बहुत जल्दी पक भी जाएगा, क्योंकि वो पूरा महीन वाला मैं ग्रेटेड की हूँ, ज़्यादा मोटा भी नहीं है। गाजर का जो घिसा था मैं बिल्कुल बिल्कुल फाइन वाला है, तो बहुत जल्दी मतलब बॉयल हो जाएगा। लेकिन बीच में बिल्कुल चलाते रहिएगा, उलट पलट करते रहिएगा, नहीं तो नीचे में जो दूध है जलने का चांस बहुत रहता है। अभी तो फ्रेंड्स मार्केट में बहुत सारा सीजनल फ्रूट्स हो, वेजिटेबल्स हो अवेलेबल रहता है। और विंटर में का ज़्यादातर विंटर में बहुत सारा बहुत टाइप्स का वेजिटेबल्स और फ्रूट्स मिलता है। तो आप अभी कुछ भी चाहने से, मन करने से ला के खा सकते हैं। और हेल्दी भी घर में बना हुआ हेल्दी चीज़ खाने से बहुत अच्छा है। और gajarhalwa ऐसे भी बहुत अच्छा है, बच्चे भी खाने के ऐसे बना लेने से बच्चे भी खा लेंगे। तो आप ज़रूर ला के इसको बनाइए। और कितना झटपट से भी बन जाता है ये, इसका टाइम बिल्कुल भी नहीं लग लेता है ये बनने में। और बातों बातों में मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी डाल दी हूँ, क्योंकि देखिए कितना सारा पानी भी हम लोगों का सूखने आ गया है। अभी जो दूध है, सॉरी मैं पानी बोल दी, जो दूध है वो धीरे धीरे सूख जा रहा है। अभी और भी थोड़ा सा दूध सूखेगा, मतलब बिल्कुल दूध नहीं रहेगा, आप लास्ट तक देखिएगा बिल्कुल मतलब ख़त्म हो जाएगा। जो दूध वाला जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उसमें थोड़ा सा हम लोग और थोड़ा सा भुनेंगे उसको, दूध जो है ख़त्म होने तक। पानी जो है गाजर से पानी भी निकला है क्योंकि बॉयल हुआ है ना, और जो चीनी था वो भी पानी छोड़ा है, तो वो बहुत अच्छे से सूख जाएगा।
ये gajarhalwa बिना मावा का भी बहुत टेस्ट लगता है। आप एक बार ज़रूर बना के इसको देखिए, बहुत आसान से झटपट से बन जाता है। ये देखिए बिल्कुल पानी जो है अंदर से सूख गया है और थोड़ा सा कसरत रह गया है। जब तक ये पानी पूरा सूख रहा है तो आप लोग एक काम करिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक लाइक कर लीजिए। अगर पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, वरना डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगर पसंद आ रहा है तो दूसरों के साथ शेयर करिएगा मेरा रेसिपी को फ्रेंड्स फैमिली के साथ। और हाँ, आप ज़रूर इसको इस विंटर सीजन में इसको एक बार बना के एंजॉय करिए फैमिली के साथ।
वैसे तो मैं आज ये ख़ास मौके पर बना रही हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, मेरा husband का आज birthday है तो उनको ये सरप्राइज़ मिलने वाला है क्योंकि वो बहुत दिन से बोल रहे हैं कि gajarhalwa बनाओ करके, तो इसलिए आज एक special मोमेंट में उनको मतलब ये सरप्राइज़ मिलेगा। तो चलिए, ये हम लोगों का तो तैयार हो गया है, अभी प्लेटिंग शुरू कर लेते हैं।
वाह, ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छे से खिला खिला gajarhalwa बन के हम लोगों का रेडी हो चुका है। एटलीस्ट 25 से 30 मिनट लगा होगा इसको बनने में। बहुत आसानी से झटपट से बन जाता है और ये एक special मौके पे बन रहा है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को कैसा लगा आज का रेसिपी? मैं जैसे जिस तरीके से बनाई हूँ आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स के साथ मेरा रेसिपी को शेयर ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye. फिर मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।